Hello everyone, welcome to Gulshan Academy. और आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आज यानी कि 23 अगस्त को जो यूजीसी नेट का एग्ज़ाम हुआ है तो उसमें पेपर वन में क्या-क्या पूछा गया है। ठीक है, तो तैयारी कर रहे हैं अगर आप ugc net paper 1 के लिए तो आप हमारी प्लेलिस्ट को ज़रूर देखें। ठीक है, ugc net paper 1 के नाम से हमारी प्लेलिस्ट है, एक्सप्लेन वीडियो नाम रखा हुआ है हमने उस प्लेलिस्ट का, जहां पर आपको सभी टॉपिक्स पर वीडियोस देखने को मिल जाएगी। जितने भी एग्जाम्स में क्वेश्चन हो रहे हैं, क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, वो सभी मैंने ऑलरेडी अपने वीडियोस में करवा रखे हैं। स्पेशल मैंने जो है वो प्लेलिस्ट बनाई हुई है और कुछ वीडियोस जो है मैंने उस प्लेलिस्ट में नहीं डाले हैं। जैसे आज जो क्वेश्चन पूछा गया वो पूछा गया संज्ञानात्मक विकास के ऊपर, ठीक है, जीन पियाजे का सिद्धांत। तो जीन पियाजे का सिद्धांत मैंने दूसरी प्लेलिस्ट में डाल रखा है, तो वो जो है ये भी मैं आपको जो है यूजीसी नेट वाले में डाल दूंगा ताकि ये भी आपका जो है टॉपिक क्लियर हो जाए। ठीक है, तो यहाँ से भी अब देखिए क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं संज्ञानात्मक विकास और सामाजिक विकास, इन सब पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, तो वो भी मैं आज जो है अभी वीडियो डाल देता हूँ प्लेलिस्ट में, तो जिससे आपका जो है पूरा प्लेलिस्ट जो है आपके लिए बन जाएगा और आप उसे देखकर जो है अच्छे से अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए आज के एग्ज़ाम में यानी 23 अगस्त जो पूछा गया वो था स्वयं पे क्वेश्चन पूछा गया था। ठीक है, स्वयं के बारे में ऑलरेडी मैं बता, बता, बना, वीडियो बना चुका हूँ और बता भी चुका हूँ, फिर भी थोड़ा सा मैं रिवीजन करवा देता हूँ कि स्वयं जो है वो भारत सरकार के द्वारा शुरू किया गया एक पोर्टल है जो 9 जुलाई 2017 को जो है शुरू किया गया था। डेट आपको याद रखनी है, एग्जाम में पूछी जाएगी। 9 जुलाई 2017 को भारत सरकार ने जो है इसको लॉन्च किया था और जो है इसके साथ कई सारी ऐसी, ऐसी शैक्षिक संस्थाएं हैं जो जुड़ी हुई हैं, जैसे कि All India Council for Teacher Education हो गया और जो है आई आई टीज़ हो गए, आई I am हो गए, ठीक है ना, ये सब जो है इनके साथ जुड़े हुए हैं। और इसके तहत लगभग 2748 कोर्सेज जो हैं वो लोगों को जो है प्रोवाइड करवाए जा रहे हैं यहाँ पर। ठीक है ना, तो यहाँ से जो है घर बैठे लोग जो है अध्ययन वगैरह कर सकते हैं और यहाँ पर जो है इन्हें पीडीएफ वगैरह भी दिया जाता है, डाउट सेशन भी रखा जाता है, सब कुछ जो है इसमें सुविधाएं दी जाती हैं। ठीक है, तो स्वयं पे मैंने ऑलरेडी बता दिया था। स्वयं प्रभा पे भी क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, ठीक है ना। स्वयं अलग है, स्वयं प्रभा अलग है। स्वयं प्रभा जो है, स्वयं प्रभा जो है ये चौंतीस जो है चैनलों का, चौंतीस चैनलों का जो है ग्रुप है, ठीक है, जो कि चौबीसों घंटे सातों दिन, सातों दिन जो है वो चलाया जाता है। ठीक है, और जी सेट फिफ्टीन सैटेलाइट से ये संचालित होता है और इसमें पढ़ाई से संबंधित जो है कार्यक्रम दिखाए जाते हैं टीवी पर और हर दिन चार घंटे का शैक्षिक कार्यक्रम दिखाया जाता है और उसको पांच बार रिपीट किया जाता है दिन में। यानी जब बच्चा अपने अनुसार जब वो फ्री फील करे, जब उसको समय मिले, तब जो है वो अपनी पढ़ाई कर सकता है। ठीक है, तो ये चैनल से रिलेटेड है। ठीक है, और इसके साथ कौन-कौन से ऐसे संस्थाएं हैं जो कंटेंट प्रोवाइड करती हैं, तो N P T E L, I I T, U G C, C E C, IGNOU जैसी संस्थाएं जो हैं वो इसमें जो है अपना कंटेंट प्रोवाइड करती हैं, ठीक है। तो स्वयं प्रभा के बारे में आपको याद रखना है, अलग से वीडियो बना रखा है, प्लेलिस्ट में लिंक भी दी हुई है, क्लिक करके देख सकते हैं। अधिगम की विशेषता पूछी गई थी, ठीक है, अधिगम की विशेषता, ठीक है, अधिगमकर्ता की विशेषता था वो, ठीक है ना, अधिगमकर्ता की विशेषता तो ऑलरेडी बता चुका हूं मैं आपसे। और जो पूछा जा सकता है वो पूछा जा सकता है कि शिक्षण को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से होते हैं जो कि टीचिंग को इफेक्ट करते हैं। तो इसमें आपको याद रखना है कि शिक्षक की योग्यता आ जाता है, ठीक है, शिक्षा, शिक्षण का जो कौशल होता है वो आ जाता है, शिक्षक का अनुभव भी इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, कक्षा का वातावरण भी होना चाहिए, कुछ आर्थिक कारक भी होते हैं, और कुछ जो है शिक्षा संस्थान की प्रशासनिक नीतियाँ भी होती हैं जो कि शिक्षण को प्रभावित करती हैं। तो आपको ये याद रखना है, ठीक है। संज्ञानात्मक विकास के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना चुका है मैं, बना चुका हूँ मैंने, ठीक है ना। अभी मैं प्लेलिस्ट में इसको अपडेट कर देता हूँ ताकि आप जो है प्लेलिस्ट में इस वीडियो को भी देख पाएँ। जीन पियाजे का ये सिद्धांत है, इनके द्वारा ये सिद्धांत दिया गया था, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत, जिसे रचनावाद का सिद्धांत भी कहा जाता है, ठीक है। इन्होंने संज्ञानात्मक विकास को जो है उनकी तीन अवस्थाएं जो है, सॉरी चार अवस्थाएं इन्होंने बताई है, जैसे कि संवेदी पेशी अवस्था, पूर्व सक्रियात्मक अवस्था और मूर्त सक्रियात्मक अवस्था और औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था। पूरा का पूरा आपको वीडियो मिल जाएगा, ठीक है ना, प्लेलिस्ट पे देख सकते हैं आप। इसमें चैट जीपीटी की फुल फॉर्म पूछी गई। चैट जीपीटी की फुल फॉर्म क्या होती है, तो ये आपको याद रखना है। बहुत ही आशा थी इसकी कि ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसकी फुल फॉर्म होती है chat generative pre trained transformer, ठीक है। एक बार फिर से बता देता हूँ, chat generative pre trained transformer, ठीक है ना, चैट जीपीटी की फुल फॉर्म होती है। क्योटो प्रोटोकॉल पे क्वेश्चन पूछा गया। क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, क्योटो प्रोटोकॉल क्या है, तो क्योटो जो है जापान का एक शहर है। यहाँ पर पर्यावरण से संबंधित जो है एक सम्मेलन का आयोजन किया गया था क्योटो शहर में 1997 में, उन्नीस सौ संतानवे में, ठीक है। और ग्रीन हाउस से की गैसें जो है उससे रिलेटेड था ये, ताकि उसको कैसे कम किया जाए, ठीक है। और भारत ने इस पर हस्ताक्षर किए थे सन 2002 में, ठीक है, और 2005 में इसको जो है इम्प्लीमेंट किया गया था, तो ये आपको याद रखना है। और S D G M D G पे पूछा गया, ठीक है, यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल जो है इसके इसके ऊपर जो है क्वेश्चन पूछा गया है। तो आपको ये सारे याद रखने हैं। अब यहाँ से लगातार आपको जो है शिफ्ट में क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। एस डी जी और एम डी जी आपको अच्छे से याद रख लेना है, और एस डी जी के सत्रह के सत्रह गोल आपको याद होने चाहिए, यहाँ से क्वेश्चन पूछेगा, अलग से मैंने वीडियो बना रखी है इस पर भी। कार्यात्मक अनुसंधान के ऊपर क्वेश्चन आ गया, ठीक है ना। अनुसंधान पे मैंने सारे टाइप्स बता रखे हैं आपको, कार्यात्मक अनुसंधान क्या होता है, व्यवहारिक अनुसंधान क्या होता है, मौलिक अनुसंधान क्या होता है, ऐतिहासिक अनुसंधान क्या होता है, गुणात्मक, मात्रात्मक, सब आधार पे बता रखा है मैंने, तो इसे मैं जो है एक्सप्लेन नहीं करता हूँ। और अधिगमकर्ता की विशेषता पूछी गई है इसमें। अच्छा, अधिगम, अधिगम की विशेषता और अधिगमकर्ता कर्ता की विशेषता, देखिए ये भी क्वेश्चन जो है इसमें पूछा गया, ठीक है।
और शिक्षण सहायक सामग्री के ऊपर भी क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है ना। शिक्षण सहायक सामग्री यानी कि टीचिंग एड्स जो होती है, जो टीचिंग में यूज़ होती है, उस पर क्वेश्चन था। तो वो भी आ, मैं बता चुका हूँ, लेकिन मैं फिर से बता देता हूँ कि जो शिक्षण सहायक सामग्री होती है यानी टीचिंग एड्स जो होती हैं वो दो टाइप की होती हैं। एक होता है सॉफ्टवेयर और दूसरा होता है हार्डवेयर। सॉफ्टवेयर में क्या क्या आ जाता है, तो सॉफ्टवेयर में आता है चित्र आ जाते हैं, ठीक है, ग्राफ्स आ जाते हैं, चार्ट आ जाते हैं, पुस्तकें आ जाती हैं, ठीक है ना, पीडीएफ वाली मानचित्र वगैरह आ जाते हैं, तो ये सॉफ्टवेयर में आ जाते हैं। और हार्डवेयर की अगर हम बात करें तो हार्डवेयर में आ जाता है radio, television, tape recorder, projector, laptop, mobile phone, ये सब आ जाते हैं, ठीक है ना। और हालांकि इसको भी तीन भागों में बांटा जाता है, श्रव्य, दृश्य और श्रव्य दृश्य। श्रव्य मतलब वह शिक्षण सामग्री जिसमें सिर्फ सुन सकते हैं, दृश्य वह जिसमें सिर्फ देख सकते हैं, और दृश्य और श्रव्य वह होती हैं जिनको देख और सुन दोनों ही सकते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। हाँ, इवेल्युएशन से क्वेश्चन नहीं पूछा गया, इवेल्युएशन सिस्टम पे अभी तक, तो आप इसको जो है ज़रूर करके जाएं, ये आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है, कि मूल्यांकन क्या होता है, मूल्यांकन कितने टाइप का होता है, ये सब मैंने बता रखा है कि मूल्यांकन दो टाइप के होते हैं, परंपरागत मूल्यांकन और एक आधुनिक मूल्यांकन। परंपरागत मूल्यांकन जो है इन, इनके जो जनक हैं वो जे एस राइस को माना जाता है, जबकि आधुनिक मूल्यांकन जो होता है उसके जनक होते हैं वी एस ब्लूम, ठीक है। फिर इसकी विशेषता बताई थी मैंने कि मूल्यांकन जो है होता है वो उद्देश्यनिष्ठ होना चाहिए, यानी पर्पसफुलनेस उसमें होनी चाहिए, मानक होना चाहिए उसमें, स्टैंडर्डाइज होना चाहिए, समग्रता होनी चाहिए यानी टोटलिटी होनी चाहिए, वस्तुनिष्ठता ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए, और जो है वैधता होनी चाहिए, वैलिडिटी, ठीक है ना, विश्वसनीयता होनी चाहिए, क्रेडिट क्रेडिबिलिटी होती है जो, ठीक है ना, वो होनी चाहिए। तो ये सब मैंने बताया था। फिर अनुसंधान मूल्यांकन के प्रकार भी मैंने आपको बताए हैं, परिणामात्मक मूल्यांकन, गुणात्मक मूल्यांकन, रचनात्मक मूल्यांकन, संकलनात्मक मूल्यांकन, ठीक है ना, और मानक संदर्भित मूल्यांकन। तो एक बार ज़रूर आप जो है हमारी प्लेलिस्ट को देखें, पूरा का पूरा उसमें नोट्स लिखा हुआ है, ठीक है, नोट्स वाइज करवा रखें, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और अब इतना समय नहीं बचा है आपके पास कि आप जो है उन सबको अपनी कॉपी में लिखेंगे, तो आप कम समय में जो है अपना रिवीजन कर सकते हैं। किसी प्रकार का अगर आपका डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। और अब हम मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। अगर इस तरह की वीडियोस आपको पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लेना, क्योंकि 10 मिनट में जो है मैं आपके लिए इस तरह की वीडियोस लेके आता हूँ जिसमें मैं पूरा जो है आपको कोशिश करता हूँ कि आपका टॉपिक जो है एक्सप्लेन हो। हाँ, मैं लिखवा नहीं पा रहा हूँ इसमें, ठीक है ना, लेकिन फिर भी मेरी कोशिश ये रहती है आपको ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट प्रोवाइड करवाऊँ, ठीक है ना। तो उससे रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं वो भी मैं कवर कराने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, ताकि इस तरह की वीडियो जब जब हम डालें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। और मिलेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.